Welcome back to our YouTube channel jaswal_gk_tech। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाके सब्सक्राइब करें और शेयर करें। आज हम 21 अक्टूबर के current affairs जो है वो पढ़ेंगे। तो चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, as per recent information shared by World Health Organization, which of the following country has eliminated lymphatic filariasis. तो लिम्फेटिक एक डिजीज़ है आपका जो मच्छर के काटने से आपको होता है। तो जब भी आपको मच्छर बाइट करता है, जो पैरासाइट होता है जब भी आपकी बॉडी में जाता है तो आपके बॉडी के पार्ट जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा इनलार्ज हो जाते हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ जो है वो हो जाती है, जिसकी वजह से आपकी बॉडी में पेन होता है, आपकी बॉडी में डिसेबिलिटी जो है वो आ जाती है। सो, जिसे इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका सी, लाओस। सो लाओस जो है वो एक एशियन कंट्री है और एशियन समिट जो होगी आपकी 2024 की वो भी होगी लाओस में। और जो आपकी 2023 की अभी हुई है वो कहाँ पे हुई है, तो वो हुई है आपकी इंडोनेशिया में। तो ये आप इसमें याद रखेंगे। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आता है, recently which of the following country has activated is David Sling medium range air defence system. So recently जो है इसराइल ने जो है एक्टिवेट किया है David Sling medium range air defence system and first time जो है इसराइल यूज़ कर रहा है इसे बार में अगेंस्ट द हमास। तो हमास जो है वो एक टेररिस्ट का ग्रुप है और जिन्होंने अभी इसराइल पे जो है वो, अ, ये करा था, अटैक करा था। तो उसी के लिए जो है इसराइल इसे फर्स्ट टाइम यूज़ कर रहा है David Sling medium range air defence system को। नेक्स्ट जो है हमारे पास क्वेश्चन वो है आपका, as per recent information global learning to earning solution passport to earning P to E has skilled and certified more than 1 million young people in India in areas of financial literacy and digital productivity. Passport to earning in a program of which of the following organization? So इसका जो आपका राइट आंसर है वो है डी, यूनिसेफ। यूनिसेफ जो है वो आपका इसमें राइट आंसर है। और यूनिसेफ के हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, तो यूनिसेफ के जो हेडक्वार्टर हैं वो हैं न्यूयॉर्क में। नेक्स्ट है हमारे पास recently offshore security exercise Prasthan has been conducted under the aegis of headquarters Eastern Naval Command. This exercise was conducted in, तो इसका जो आपका राइट आंसर है वो है सी, काकीनाडा। तो काकीनाडा जो है आपका वहाँ पे ये आपकी एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट की जाएगी। इस एक्सरसाइज का नाम क्या है, प्रस्थान। तो प्रस्थान एक्सरसाइज जो है ये आपकी कंडक्ट की जाएगी काकीनाडा में। एंड, uh, जो आपका ईस्टर्न नेवल कमांड है इसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? तो ईस्टर्न नेवल कमांड के हेडक्वार्टर हैं विशाखापट्टनम में। तो विशाखापट्टनम में ही आपका है काकीनाडा, जहाँ पे आपकी प्रस्थान एक्सरसाइज जो है वो कंडक्ट की जाएगी। नेक्स्ट जो है हमारे पास वो आपका आता है recently which of the following districts district has become the first district in India to officially designate its own tree, flower, bird and uh, species. So इसका जो आपका सो रिसेंटली जो है आपका कसारागौड जो डिस्ट्रिक्ट है इंडिया की वो फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन गई है इंडिया में जिसने ऑफिशियली डेजिग्नेट किया है खुद का tree, flower, bird and species. तो ये आपने इसमें याद रखना है। तो ये आपका कहाँ पे पड़ता है? तो केरला में आपका पड़ता है। कासरगोड डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे है? केरला में है। और ये फर्स्ट डिस्ट्रिक्ट बन गई है इंडिया में जिसने ऑफिशियली डेजिग्नेट किया है खुद के tree, flower, bird and species. Next, और ये आपका कर्नाटका का जो बॉर्डर है उसी के साथ में है आपका Kasaragod district. And official tree है इनका कंजीराम। तो इसके अलावा जो डिस्ट्रिक्ट वर्ड है वो है वाइट वैलिड सीहॉक, लोकली उसे वेला वायरान काडल परांगथू जो है वो कहा जाता है। एंड जो आपका टर्टल है वो कौन सा है? सो टर्टल जो इन्होंने चूज़ किया हुआ है वो है Cantor's giant soft shell turtle, locally जिसे भीमा नावा कहा जाता है। एनिमल स्पीसीज में है आपका, सो एनिमल स्पीसीज में है टर्टल। नेक्स्ट है आपका district flower. So district flower में आपका आता है पेरिया। नेक्स्ट है हमारे पास India has been ranked at sixty fourth position in recently released Global Remote Work Index. Which of the following countries has topped in uh, this index? So Denmark जो है वो इसमें टॉप आया है आपका। एंड इंडिया जो है उसका सिक्सटी फोर्थ पोजीशन है। तो इसमें ये आप याद रखेंगे 108 कंट्री में से इंडिया का जो रैंक है वो है सिक्सटी फोर्थ और टॉप पे जो है वो है Denmark. So global report work index में जो है ये पोजीशन रही है। सेकंड पे नीदरलैंड है, थर्ड पे है Germany, India sixty fourth position है 108 कंट्रीज में से, ठीक है। डेनमार्क फर्स्ट पे है और नीदरलैंड सेकंड पे है और जर्मनी जो है वो थर्ड पोजीशन पे है। नेक्स्ट हमारे पास आता है recently Reserve Bank of India has established a sub office in which of the following cities bolstering its commitment to official inclusion and development in the region. So Reserve Bank of India ने इस्टेब्लिश किया है अपना सब ऑफिस अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में। तो बी ऑप्शन जो है वो आपका इसमें राइट आंसर है।
नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन आता है वो है आपका recently which of the following companies has clinched the prestigious best innovation in refinery award for the year 2023। So recently किस कंपनी को जो है वो best innovation in refinery award मिला है 2022-23 का? सो ये मिला है Mangalore refinery and petrochemical limited को। तो सी ऑप्शन जो है वो आपका इसमें राइट आंसर है। अवार्ड्स किसने दिए हैं ये? तो ये जो आपके अवार्ड हैं बेस्ट इनोवेशन रिफाइनरी अवार्ड, ये दिए हैं ministry of petroleum and natural gas ने। ट्वेंटी सिक्स एनर्जी टेक्नोलॉजी समिट जो है हुई है उसमें ये अवार्ड दिए गए हैं ministry of petroleum and natural gas के द्वारा। एंड सेकंड टाइम जो है आपका मैंगलोर रिफाइनरी ने जो है इस अवार्ड को जीता है। नेक्स्ट जो है हमारे पास वो आपका आता है question, recently which of the following state cabinet has approved the revised draft notification for declaration of an eco sensitive zone in one kilometre radius around Berjan Borajan Padumoni wildlife sanctuary. So Assam state cabinet ने जो है वो अप्रूव किया है revise draft notification for the declaration of eco sensitive zone in 1 kilometre radius around Berjan Borajan Badumoni sorry Badumoni wildlife sanctuary. आपने देखा होगा पीछे जैसे न्यूज़ आई थी कि जो आपका इको सेंसिटिव जोन होगा वो आपका एरिया जो है वो हर एक वाइल्ड लाइफ में जो है वो आप, आपका कंपलसरी किया गया था। सो इको सेंसिटिव जोन का मतलब क्या है, जहाँ पे ह्यूमंस की एक्टिविटी जो है वो अलाउ नहीं की गई है। तो जो आपके वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज होती हैं वहाँ पे आपको जो है वो आपने जो लोकल जो लोग होते थे वो अपने पशु वगैरह चरा चरा सकते थे या फिर वहाँ से मेडिसिनल प्लांट जो है वो लेके आ सकते थे। लेकिन अब जो है इन्होंने एक इको जोन रेडियस जो है वो प्रोवाइड करवाया है वन किलोमीटर के अराउंड। तो हर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो है ये इन्होंने कंपलसरी किया हुआ है इको सेंसिटिव जोन। तो यही आप में इसमें क्वेश्चन पूछा गया था कि किस स्टेट गवर्नमेंट ने जो है वो अप्रूव किया है revised draft for the notification declaration of an eco sensitive zone in one kilometre radius around Berjan Borajan Padumoni wildlife sanctuary. तो इसका जो राइट आंसर था वो होगा आपका असम। एंड तीन डिफरेंट फॉरेस्ट हैं आपके ये, बेरजान बोराजान एंड पदुमोनी फॉरेस्ट हैं तीन, एंड तीनों को मिलाकर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो आपकी बनाई गई थी। तो नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन आता है, recently which of the following state government has launched an exclusive project for conservation of Nilgiri tahr. So recently जो है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने जो है वो लॉन्च किया है एक प्रोजेक्ट किसके लिए, तो नीलगिरी ताहर की कंजर्वेशन के लिए जो है एक प्रोजेक्ट चलाया है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। और तमिलनाडु का जो है ये एक स्टेट एनिमल है, तो ये आप याद रखेंगे, नीलगिरी ताहर तमिलनाडु का स्टेट एनिमल है और इसे कंजर्व करने के लिए प्रोजेक्ट जो है वो एक लॉन्च किया है तमिलनाडु गवर्नमेंट ने। एंड नीलगिरी ताहर जो है ये आपका नीलगिरी हिल्स में जो है वो पाया जाता है। एंड, uh, जो आपके वेस्टर्न घाट हैं केरला के, वहाँ पे भी पाए जाते हैं नीलगिरी ताहर। नेक्स्ट जो हमारे पास, और ये जो है आपका क्रिटिकली इंडेंजर लिस्ट में इसमें इसका नाम जो है वो डाला गया है। नेक्स्ट है हमारे पास recently school education department of which of the following state has launched a doubt clearance bot app boot app for government school student to offer a comprehensive educational experience. तो रिसेंटली जो है Andhra Pradesh school education department, अ, जो है उन्होंने लॉन्च किया है doubt clearance boot app government school students के लिए, जो उन्हें ऑफर करेगा एक कॉम्प्रिहेंसिव एजुकेशनल एक्सपीरियंस। तो ये ऑप्शन जो है वो आपका इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट है हमारे पास as per recent information which of the following Indian cities will host 2024 edition of Formula E series. तो इसका जो राइट आंसर है वो है आपका सी, हैदराबाद, तेलंगाना। तो नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन है वो है recently which of the following government department has conducted a national level meeting on Ghar Ghar Kisan Credit Abhiyan which means door to door KCC campaign for fisheries. So recently जो है डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज, तो सी ऑप्शन आपका राइट आंसर है। सो डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज जो है इन्होंने कंडक्ट किया है एक नेशनल लेवल मीटिंग और किसके, अ, घर घर किसान क्रेडिट कार्ड अभियान जो है आपका, उस पर इन्होंने एक म-, अ, जो मीटिंग है वो कंडक्ट करी है नेशनल लेवल पे, जिसका मतलब है कि डोर टू डोर केसीसी कैंपेन जो है वो, अ, चलाया है इन्होंने फिशरीज़ के लिए। फिश मीन्स कि फिशरमैन जो हैं, जो फिश फार्मर्स हैं, तो उन्हों के लिए जो है इन्होंने ये डोर टू डोर कैंपेन जो है वो स्टार्ट किया है। किसान क्रेडिट की स्कीम जो है ये आपकी कब लॉन्च हुई थी? तो किसान क्रेडिट स्कीम जो है ये आपकी लॉन्च हुई थी 1998 में। नेक्स्ट जो हमारे पास क्वेश्चन आता है वो है आपका recently armies of India and which of the following countries has conducted joint bilateral training exercise. Exercise का नाम है exercise Harimau Shakti 2023 in Umroi कॉन्टो सॉरी कैंटोनमेंट मेघालय। सो इसका जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा A Meghalaya. So recently armies of India and Which of the following, sorry Malaysia की जो इंडिया और मलेशिया की जो आर्मी है उन्होंने कंडक्ट करी है joint bilateral training exercise Harimau Sakti 2023, कहाँ पे? मेघालय के कैंटोनमेंट उमरोई में। तो ये आप इसको याद रखेंगे। और इसके अलावा आपकी उमरोई में संप्रीति एक्सरसाइज हुई है इंडिया एंड बांग्लादेश के बीच में, और इसका जो इलेवेंथ एडिशन जो है वो हुआ है, तो ये भी आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है हमारे पास national solidarity day is annually observed to honour, respect and promote the bravery and strength of the Indian Armed Forces. This day is observed on which of the following days? So National Solidarity Day जो है ये आपका 20 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है एवरी ईयर। एंड इस डे को स्टार्ट किसने किया था? सो, इस डे को जो है वो स्टार्ट किया था आपका चाइना वार के टाइम पे 1962 में। तो 1962 में जब इंडिया चाइना वॉर हुई थी, सो उस टाइम पे जो है ये डे आपका फर्स्ट टाइम जो है वो सेलिब्रेट किया गया था। तो 20 अक्टूबर 1962 को फर्स्ट टाइम आपका नेशनल सॉलिडेरिटी डे जो है ये सेलिब्रेट किया गया था। एंड जो आपका चाइना वॉर थी ये स्टार्ट हुई थी आपकी कब? तो 20 अक्टूबर से लेके 21 नवंबर तक जो है वो आपकी चाइना इंडिया चाइना वॉर जो है वो चली थी 1962 में। तो 21 नवंबर 1962 को जो है ये आपका एंड हुआ था वॉर। नेक्स्ट हमारे पास आता है recently who among the following has been appointed as the chairman and managing director of Indian Railway Catering and Tourism Corporation. So इसका राइट आंसर है आपका बी संजय कुमार जैन जो हैं वो न्यू सीएमडी बने हैं Indian Railway Catering and Tourism Corporation के। एंड ये जो है ये एक मिनी रत्ना कैटेगरी वन की कंपनी है आपकी Indian Railway Catering and Tourism Corporation, mini Ratna category one की कंपनी है। नेक्स्ट है हमारे पास recently fourth Asian Para Games has been officially commenced in which of the following cities. So fourth Asian Para Game जो है आपकी ऑफिशियली कमेंस हुई हैं कहाँ पे? चाइना के हैंगझोउ में। तो ये आप इसमें याद रखेंगे। और जो इसमें इन्होंने टॉर्च रखी हुई है वो कौन है, क्या है? तो जो भी इन्होंने मिशाल, मशाल जिसे बोला जाता है, टॉर्च वो रखी है इन्होंने लॉरिस। तो ये आप इसमें याद रखेंगे। एंड और एशियन पैरा गेम्स में इंडिया जो है इसकी फिफ्थ पोजीशन है। फर्स्ट पे चाइना है, सेकंड पे ईरान है, थर्ड पे जापान है, फोर्थ में साउथ कोरिया और फिफ्थ पे है इंडिया। और जो मैस्कॉट इसका रखा गया था वो रखा गया था फीफी। तो फई फई जो है वो एक वर्ड है, तो वो जो है इन्होंने मैस्कॉट रखा था इसका। सो नेक्स्ट जो शुभांकर जिसे हिंदी में कहा जाता है। नेक्स्ट है आपका recently who among the following has won the women single title at Abu Dhabi Masters 2023। So इसका राइट आंसर है आपका उन्नति हुड्डा। सो उन्नति हुड्डा जो है उन्होंने जीता है women single title Abu Dhabi Masters 2023 में। और ये जो है एक किस में है, तो ये है आपका बैडमिंटन में। तो अबू धाबी मास्टर 2023 आपका बैडमिंटन का। एंड ये आपका कहाँ पे हुआ है, सो, ये आपका कंडक्ट किया, इसे कंडक्ट किसने करवाया है, तो इसे कंडक्ट करवाया है वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन ने। उन्नति हुड्डा जो है उन्होंने वुमेन सिंगल टाइटल जो है इसमें जीता है। एंड वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन जो है उसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं, मलेशिया के कुआलालंपुर में जो है इसके हेडक्वार्टर हैं। तो ये आपका था twenty fifth October, twenty, twenty fifth October के करंट अफेयर में ये आपका था। सो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें। Bye bye, thank you.